तो आपको दिखाएंगे तब चलिए डेरी ना करके में चिकन कसा दिखाने के लिए तो पहले में बताती हूं आपको जो भी मेरी चैनल पर सब्सक्राइब नहीं के तो सब्सक्राइब कर देजिए ताकि पास में जो आता है बेल आको दबा दीजिए मेरी जो भी मेना वीडियो अप्लोड करूं आपको पास जल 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 पंचेंगे तब चलिए हम जाएंगे चिकन बनन के लिए चलिए स्टाट करेंगे ज्यासन कर दिया तो कड़ाई भी बेठा लेंगे कड़ा तोड़ा गलन होने के लिए जादेंगे उसका बाद में डाला मस्टाड आयल क्योंकि चिकन में मस्टाड आयल अच्छा लगता है सक ठोड़ा सा लाल होने का बाद तेल में पूरा लाल होने का बाद मैंने दी दिया दोठो तेश पत्ता तेश पत्ता देने के बाद मेने दे दिया ओनिया ओनियन डेटिंगे दो ओनियन अच्छा नहीं होटा स्पार्टो रादश आयलके वह दोड़ा प्याज लाल होने का बाद मैं दे जोगी अद्रग और लॉसुन का पेस्ट उसको थोड़ा अच्छा से मिला देंगे मैंने उसका साथ दे दिया हल्ली पाउडर थोड़ा साल लाल मिर्ची पाउडर थोड़ा साल दरसर क्यूंकि मैं चीकन मैगनेट करके रखा है और अभी इसले थोड़ा सा ना मक दे दिया अभी ये तिनको थोड़ा मिला देंगे पाउड़ा ये जागने लाल मिला करें थोड़ा झाल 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 कि अग्षा थोड़ा फ्राइब होने देगी तो फैंगे हाथ मसला को अच्छा तरीज करते में घूम लिया उसका बस मैंने दे दिया टमाटर टमाटर को पूरा प्राय होना दीजिए टमाटर को पूरा प्राय होना दीजिए जब टमाटर गल जाएगा तो मसला अच्छा तरीका से हो जाएगा अभी मसला कुदा प्राय हो गया अच्छा तरीका से देखिए कितना सुन्दर कॉलर है इतना अच्छा सा कॉलर आया उसके बाद मैंने दे दिया एभारिस्ट का चिकेन मसाला यह दिखिए एभारिस्ट का चिकेन मसाला मसाला देने के बाद मैंने दे दिया मैगनेट हुआ चिकेन यास को थोड़ा स्लो करना पड़ेगा क्यूंकि नहीं तो नीच्छे बेर्च आयेंगे मसाला दल जायेंगे पसको मुलियो माँच परे देनो बालेगा इसको मुलियो मैं आड़ो कर देनो जायें लेन अवरे लेगा लेवाज लेवाए लेवाज ही वुझ पड़ेवाज हिए मैंने उसको थोड़ा ढ़ागे दिया हमारा चीकेन क्या हुआ वाव देखो कितना अच्छा हुआ को लस देखो कितना अच्छा हुआ पूरा चीकेन घल गया और कसा भी हो गया अभी रोटी कसा दो उसको खाएंगे मैं प्लास्ट में खोड़ा सा गरम मसाला दे दिया एवरिस्ट का और उसको अच्छा से मिला देगे मैं थोड़ा सा ग्रेवी रखा क्योंकि मैं रोटी का साथ खाऊंगी या चाहल का साथ भी खा सकते तो इसलिए मैं थोड़ा सा ग्रेवी रखा मेरी चिकेन कसा आप लोग को मेरी चिकेन कसा कैसे लगा आप लोग कमेंट में बताएगा तो तब तक हमको कमेंट देना है आपको तो मेरी चिकेन कसा आज कैसे लगा आपको तो मेरी कमेंट में बताएगा तब तक हमको जय चेगरनाथ